कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के बहनोई रॉबर्ट वाड्रा विदेश में संपत्ति खरीदने में धन शोधन से जुड़े हुए एक मामले में शनिवार को तीसरी बार E.D के सामने पेश हुए। वाड्रा मध्य दिल्ली के जामनगर हाउस स्थित केंद्रीय जांच एजेंसी के कार्यालय में अपने निजी वाहन से सुबह करीब दस बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुंचे। अधिकारियों ने बताया कि जांच अधिकारी को वाड्रा से और सवाल पूछने थे और इसीलिए उन्हें शनिवार को पेश होने के लिए कहा गया था। इससे पहले उनसे छह और सात फरवरी को पूछताछ की गई थी। वाड्रा से पहली बार करीब साढ़े पाँच घंटे और दूसरी बार करीब नौ घंटे पूछताछ की गई थी। माना जा रहा है कि पिछली बार पूछताछ के दौरान वाड्रा का सामना उन दस्तावेजों से करवाया गया था जो एजेंसी ने मामले की जांच के दौरान हासिल या जब्त किए हैं। उनमें फरार और रक्षा डील संजय भंडारी से जुड़े दस्तावेज भी शामिल हैं। आधिकारिक सूत्रों ने कहा कि वाड्रा ने इस मामले में जांच अधिकारी के सामने दस्तावेज साझा किए और कहा कि जब उन्हें और दस्तावेज प्राप्त होंगे तो वह उन्हें भी साझा किया जाएगा। यह मामला लंदन में 12 ब्रॉस्टन स्क्वायर पर 19 लाख पाउंड की संपत्ति की खरीद में कथित रूप से धन शोधन से संबंधित है। यह संपत्ति कथित तौर पर रॉबर्ट वाड्रा की है।